Thallium एक केमिकल एलिमेंट है जो हादसाती तौर पर विलियम क्रुक्स ने ईजाद किया था, लेकिन ये एलिमेंट एक हथियार में बदल गया जिससे आप आसानी से किसी भी इंसान को अगले जहान में मुंतकिल कर सकते हैं। तो चलते हैं आज की इस वीडियो की तरफ। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को Subscribe करें और वीडियो को Like करें। Thallium एक केमिकल एलिमेंट है जो सुरमाई धात की शक्ल में होता है। Thallium का इस्तेमाल इलेक्ट्रिक की चीज़ों, थर्मामीटर और ज्वेलरी वगैरह में किया जाता है। और हम आपको बताते चलें कि कुछ सालों पहले तक चूहे मारने की दवा में भी thallium का इस्तेमाल होता था, लेकिन इस दवा का इस्तेमाल लोगों ने लोगों पर शुरू कर दिया। कई केसेस ऐसे सामने आए जिसमें लोगों ने इस दवा के ज़रिए लोगों को कत्ल करना शुरू कर दिया था। इसीलिए अमेरिका समेत बाज़ ममालिक ने इसका इस्तेमाल चूहे मार दवा में बंद कर दिया और thallium की आज़ादाना ख़रीदो फरोख्त पर पाबंदी लगा दी। कंपनीज के अलावा इसको ना कोई ख़रीद सकता था और ना ही फ़रोख्त कर सकता था। Thallium बतौर हथियार आज भी इस्तेमाल होता है, पर उसके लिए आपकी पहुंच बहुत ऊपर तक होनी चाहिए। ऑस्ट्रेलिया में 1950 की दहाई के अवाइल में thallium के जहर से कत्ल या कत्ल करने की कोशिश के वाक़यात में इजाफा हुआ था। काबिल ज़िक्र बात यह है कि thallium का इस्तेमाल आम लोगों से लेकर नामवर लोगों ने अपने मकासद के लिए किया है। जैसे कि 3 नवंबर 1960 फ्रांस की खुफिया एजेंसी के साबिक एजेंट ने कैमरून हुक्काम की दरख्वास्त पर एक कैमरून रहनुमा फिलिक्स रोलैंड को thallium के ज़रिए कत्ल किया। 1976 से लेकर 1979 के आखिर तक thallium को कीमियाई जंगी एजेंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता रहा। Thallium का इस्तेमाल ख़ास तौर पर रोडेशियन बुश वार जंग के दौरान हुआ, जिसे जिम्बाब्वे इंडिपेंडेंस वार भी कहा जाता है। 1985 में एक रूहानी पेशवा रजनीश ने भी अमरीकी सदर रोनाल्ड रीगन पर thallium के जरिए जहर देने का इल्ज़ाम लगाया, जब वो ओक्लाहोमा जेल में मुख्तसर अरसे के लिए कैद थे, पर यह इल्ज़ाम बेबुनियाद साबित हुआ। आपकी मालूमात में मज़ीद इजाफा करते हुए आपको ये बताते चलें कि सदर सद्दाम हुसैन ने भी अपने मुखालिफों को मौत के घाट उतारने के लिए इसी thallium का इस्तेमाल किया। हालिया वक्तों में हुआ thallium का एक केस जो 2021 में सामने आया। ये केस हुआ इंडिया में, जहां कातिल ने पूरी फैमिली को thallium के ज़रिए कत्ल कर दिया, लेकिन खुशकिस्मती से इस फैमिली का एक मेंबर बच गया।
अब हम आपको बताते हैं thallium की अलामत। ये एक स्लो poison है जो कभी दो दिन या चार दिन बाद इंसानी जिस्म में अपना असर दिखाना शुरू करता है। इसकी अलामतों में उल्टी का आना, पेट में दर्द होना, मतली होना, बालों का झड़ना और बॉडी का दर्द करना है। इस जहर को इंसानी जिस्म में आसानी से डायग्नोज नहीं किया जा सकता। इसके लिए हाई मेटल टेस्ट किया जाता है। Thallium से अब तक काफ़ी जानें जा चुकी हैं।